हर इंसान का अपने जीवन में कुछ ना कुछ गोल होता है चाहे वो गौर्वेंट जोब की बात हो स्पोर्ट्स में करियर बनाना हो या अपने अंदर की आर्ट को निखारना हो सभी अपने हिसाब से आफर्ट भी लगाते हैं लेकिन बहुत सारे लोग फेलियर की वज़े से या कम अफर्ट्स की वज़े से अपने लक्स को पीछ में ही छोड़ देते हैं और सारा दोस्किसमत को देते हैं डिसीजन आपका, गोल भी आपका सफर भी आपको तेह करना है लाइफ की इस मिस्ट्री में सबको स्ट्रेगल करना है दोस्तो पूरी जिंदगी आपको संगर्स करना है और आप इससे बच नहीं सकते हैं अगर आप खाली घर पर बैठे हैं तो सुसाइटी या रिलेटिव से स्ट्रेगल अगर आप कॉम्टिटिव एक्जाइम की तेहरी कर रहे हैं तो पढ़ाई से स्ट्रेगल या सफल होने के बाद पोजिशन पर बने रहने के लिए स्ट्रेगल तोस्तो बस बात इतनी सी है कि जब आप जोब करते हैं या अपने पैसन को फोलो करते हैं अब आपको संघर्स में मज़ा आता है आपको वो काम मजबूर ही नहीं लगता एक चोटी सी बात है कि आपको भूख लगी है और आपके पास कुछ गेहूं है अब क्या करोगे गेहूं काटा बनाओगे फिर रोटिया लेकिन बूख शांत तो गेहूं खाकर भी हो सकती है हम रोटिया बनाकर क्यों खाते हैं क्योंकि ये खाने में स्वादिष्ट लगती है यहीं आपके गोल के साथ है दोस्तो सभी अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ जरूर कर लेंगे लेकिन मज़ा तो तब आएगा जो आप चाहों उसे हासिल करो उसके लिए एक प्रोसर्स से गुजरना होगा अफर्ट्स लगेंगे डिस्ट्रेक्शन साएंगी सबसे पहले कुछ से सवाल किजिए कि आप ये गोल क्यों अच्यूँ करना चाहते है जब तक आप किसी काम को शुरू नहीं करेंगे उसकी बारीकियों को नहीं समझेंगे आपका इंटरस्ट नहीं बनेगा पर बिना इंटरस्ट के किया कोई भी काम बेहतर रगल्ट नहीं देता लक्स निधारित करके उसे अच्यूँ करना थोड़ा मुस्किल है क्योंकि इसका कोई सोर्ट कट नहीं है अगर आप अपने गोल को छोटे-छोटे तुकडों में बाट कर एक प्रोपर प्लैन के साथ करेंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा आपको दिन रात अफर्ट्स नहीं लगाने मगर आपको एक्टिव होकर काम करने की ज़रूरत है ताक्यों काम बोज़ना लगे खामियाबी कभी आसमान से नहीं टपकती और हर इंसान देरे देरे और लगातार प्रियास करके ही सफल हुआ है अगर आप एक ही दिन में सब कुछ हासिल करके सफल होने के ख्वाब देखते हैं तो यह आपकी बल्ट फेमी है एक मत्र पोरी कलपना है जिसका रियलिटी से कोई तालमेल नहीं है कभी भी अपनी लख्स को लेकर नाईटी उसोचने की ज़रूरत नहीं क्योंकि आवर एक्टिटूड टूर्स लाइफ डिटर्माइन लाइफ एक्टिटूड टूर्स है हमानता हूँ काफी बार हमें फेलियर्स मिलते हैं लेकिन उससे हमें अपनी लख्स को छोड़ने की जरूरत नहीं आपने कहां गल्टी की और कहां कमी रहे गई इसको एनलाइज केजिए फेलियर्स आपको स्टॉंग बनाते हैं आप अपने गोल के बारे में दोस्तों को बताओ जब आप टूट जाओगे तो हुई बांधने का काम करेंगे तो दोस्तों जरूरी ये है कि आप जो भी करो उसको पूरे मन के साथ करो सीखने के लिए करो बोज़ या मजबूरी के लिए नहीं जो भी काम करो सिद्धत से करो आपके राष्ते अलग हो सकते हैं س्ट्रेगल अलग हो सकता है लेकिन आपको वो हासिल करना है जो आप चाहते हैं जो आपका पैसन है दोस्तों सफर बहुत लंबा है तो सलते रहें अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो अपने दोस्तों में भी सेवर करें